आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल जय माँ डिजिटल स्टूडियो सुरदना पड़ेरा।
ग्वालियर का प्रतिहार क्षत्रिय वंश। आज हम आप लोगों को ग्वालियर के प्रतिहार वंश एवं उनके संघर्ष की कहानी बताएंगे। जब तुर्कों के आक्रमण से परिहार रानी तंवरी देवी को जौहर करना पड़ा था, जिसमें उनके साथ 1500 से ऊपर राजपूत महिलाएं भी थी। ग्वालियर पर प्रतिहार क्षत्रियों ने लगभग 150 वर्ष शासन किया है। यहाँ के प्रतिहार कन्नौज के प्रतिहारों के समानांतर रूप में कार्य करते थे और इन्हीं के भाई परिवार थे। ग्वालियर पर नागभट द्वितीय ने सन सात सौ पचानवे ईस्वी में ग्वालियर दुर्ग का निर्माण करवाया था। कुछ दिनों के बाद ही दुर्ग की हालत खराब हो रही थी। तब सन 1850 ईस्वी में मिहिर भोज प्रतिहार ने ग्वालियर को अपने साम्राज्य कन्नौज की राजधानी उपराजधानी बनाया और ग्वालियर दुर्ग को सजाया और संवारा। इस विशाल राज प्रसाद को बागों झरनों व सुसज्जित किया एवं रानियों के लिए अनेक विहार स्थल भी बनवाए। मिहिर भोज के शासनकाल में उसका नाती कीटपाल परिहार किले का रक्षक था। सन 1036 ईस्वी में कन्नौज का सम्राट यशपाल था। तभी मोहम्मद गजनवी ने कन्नौज पर आक्रमण करके उस उसे नष्ट कर दिया। प्रतिहार लोग कन्नौज छोड़कर बारी चले गए थे। इस संस्कृति का काल लाभ उठाकर राठौड़ चंद्रदेव ने कन्नौज के खंडर में अपना डेरा जमा लिया और प्रतिहार परिवार को वहां से भगा दिया। संयोगवश इस समय ग्वालियर दुर्ग की देखभाल इल भट्ट परिहार एवं कछवा दुलेराय तेजकरण था। वे कन्नौज के इस सरदार परमादेव का मामा था। उसने प्रतिहारों को निराश्रित देखकर भांजे परमादेव को बारी जाने से रोक लिया और से परिवार ग्वालियर दुर्ग में शरण दे दिया। परमादेव हाथ पर हाथ रखकर बैठने वाला नहीं था। उसने एक संगठित सेना बनाई, सभी को एक किया। एक सुदृढ़ सैन्य संगठन हो जाने पर सन 1045 ईस्वी में प्रतिहारों ने पुण्य ग्वालियर पर अधिकार जमा लिया और अपने को राज्य का राजा घोषित कर दिया। विरोध करने वालों को राज्य से भगा दिया। सन एक ग्यारह सौ तिरानवे के आसपास ग्वालियर तथा चंदेरी राज्य के अंतर्गत वतवा नदी के पश्चिम का चंबल यमुना संगम से लेकर उत्तरी मालवा तक का क्षेत्र प्रतिहारों के अधीन था। किंतु मोहम्मद बिन साम गोरी से प्रतिहारों का ये अधिकार देखा नहीं गया तो उसने ग्यारह सौ पचानवे ईस्वी में ग्वालियर दुर्ग पर आक्रमण कर दिया। उस समय प्रतिहारों की सहायता करने वाला कोई नहीं रहा तो उन्होंने गौरी से समझौता कर लिया। समझौता होने पर भी गौरी ने ग्वालियर पर तुगरिल को बयान का हाकिम बनाकर उसे ग्वालियर दुर्ग जीतने का आदेश देकर चला गया। इस प्रकार तुगरिल ने आसपास के गांवों को काफी दिन तक लूटा खसोटा, किंतु नटुल प्रतिहार के पौत्र तथा प्रताप सिंह के पौत्र विग्रह प्रतिहार ने से ग्वालियर की ये दुर्दशा देखी नहीं गई। उसने तुर्कों की संरक्षण टोली को ग्वालियर से खदेड़ कर भगा दिया और चौदह वर्ष के अंतराल से पुण्य ग्वालियर पर अपनी सत्ता स्थापित की। विग्रह प्रतिहार और उसके भाई नरवर्मा की वंशावली दो ताम्रपत्रों से प्राप्त होती है। अतः सौ वर्षों की अवधि में परमादेव के वंशज विजयपाल, वासुदेव, कर्णदेव और सारंगदेव आदि ने ग्वालियर राज्य का संचालन किया। इस वंश की वंशावली इस प्रकार है। ग्वालियर और नरवर के बीच चटोली ग्राम में सन 1150 ईस्वी का एक शिलालेख मिला है, जिसमें रामदेव प्रतिहार उल्लेख है। ये रामदेव प्रतिहार ग्वालियर के अंतिम प्रतिहार राजा कर्णदेव के तृतीय पुत्र थे, जिन्हें बाद में ओरिया इलाका दिया गया। इसके पश्चात ग्वालियर गढ़ के गंगोलाताल के विक्रम संवत बारह सौ पचास तथा बारह सौ इक्यावन के दो शिलालेख प्राप्त हुए, जिनसे ये ज्ञात होता है कि इन वर्षों में गढ़ पर जयपाल देव राज्य कर रहे थे। उन्हें जयपाल देव की मुद्रा भी प्राप्त हुई है। हसने निजामी ने जिस सोलंक पाल का उल्लेख किया है, वह इन्हीं जयपाल के उत्तराधिकारी थे, जिसका वास्तविक नाम सु, सुलक्षण पाल था एवं जिनका मुगल सम्राट शहाबुद्दीन के बीच युद्ध हुआ और शहाबुद्दीन ने ग्वालियर गढ़ को चारों ओर से घेर लिया। उसने यह अनुभव किया कि सीधा आक्रमण करने से इसे अबध गढ़ को हस्तगत नहीं किया जा सकता। इसके लिए बहुत दिनों तक गढ़ को घेर रहना पड़ा। प्रतिहार राजा को त्रिस्त करने के लिए मुगल सम्राट ने रसद पानी बंद करा दिया। हसने निजामी के ताजुल में आसिर के अनुसार सुलक्षण पाल भयभीत और हताश हो गए तथा उन्होंने संधि की चर्चा की और कर देने के लिए सहमत हो गए। दस हाथी उपहार में दिए गए। शहाबुद्दीन ने यह संधि स्वीकार कर ली और गजनवी लौट गया। उसका सेनापति कुतुबुद्दीन एवलक अबलक दिल्ली लौट गया और दूसरा सेनापति शहाबुद्दीन तुगरिल त्रिभुवनगढ़ चला गया। उस उधर दिल्ली में भी इस काल में भारी उथल पुथल मची थी। दिल्ली के सिंहासन पर कुतुबुद्दीन अबलक बैठ गया। वह एक विलासी एवं मक्कार था। उसके हाथ में प्रतिहार राजा सुलक्षण पाल ने ग्वालियर की सत्ता दे दी थी, जिससे कुतुबुद्दीन अबलक तथा बहाउद्दीन तुगरिल के बीच मनमुटाव हो गया था। इस मनमुटाव के कारण सन 1210 ईस्वी में उसी के एक दास समसुद्दीन इल्तुतमिश के हाथों हत्या करवा दी गई थी गई और उस स्वयं स्वयं दिल्ली का सुल्तान बना दिया गया। उस शासन से ही नहीं, धन से मतलब था, इसलिए सुल्तान बनते ही देश नगरों ग्रामों को लूटना प्रारंभ कर दिया। उसको बताया गया कि ग्वालियर दुर्ग में बहुत धन संपदा और उसने पहले ही तुर्कों को मार भगाया जो सुल्तान का शत्रु है।
अतः इल्तुतमिश ने ग्वालियर पर आक्रमण कर दिया। दिल्ली की भारी सेना के सामने राजपूत सेना बहुत कम थी, परंतु प्रतिहार राजाओं ने न तो हथियार डाले और न ही शत्रु को किले में घुसने दिया। प्रतिहारों की मोर्चाबंदी इतनी मजबूत थी कि कभी कभी सुल्तान को अपने सैनिकों को मौलवियों के भाषणों और उपदेशों से प्रोत्साहित करना पड़ता था। दृढ़ निश्चय के साथ किए जाने वाले युद्ध और सुल्तान के व्यक्तिगत नेतृत्व के कारण लगभग ग्यारह महीने तक इल्तुतमिश घेरा डाले रहा, परंतु किले में घुसने में सफल नहीं हुआ पाया। अंत में उसने चालबाजी करने की सोची। रात्रि के अंधेरे में वह दुर्ग के पश्चिम की ओर से अंतरी बनाकर घुसा और वहीं से चारों ओर भांति चोरों भांति दुर्गों में सैनिकों को उतार दिया। चोरों ने दुर्ग का दक्षिण भाग भी खोल दिया। दुर्ग के अंदर भयानक मारकोट भोर होते तक चली। राजपूत सेना बाहर से आ गई, सुल्तान भाग निकला। रात में कैद के सैनिकों व महिलाओं को दुर्ग से निकाला जा चुका था और इनमें से 400 राजपूत और 200 महिलाएं थी, जिन्हें सुल्तान ने कत्ल करवा दिया। सुल्तान का दूसरा आक्रमण भी विफल रहा। ग्वालियर के परियारों ने ग्वालियरगढ़ प्राप्त करने का प्रयास किया। कुरठा के विक्रम संवत बारह सौ सतहत्तर ईस्वी के ताम्रपत्र से प्रकट होता है कि उस समय ग्वालियर गढ़ पर विग्रहराज और कर्णदेव का बड़ा पुत्र सारंगदेव ग्वालियर का राजा था। वह बड़ा नीतिज्ञ था। सुल्तान का तीसरा और अंतिम आक्रमण बारह दिसंबर बारह सौ बत्तीस को हुआ। मल्लवर्मन ने देश पर आई आपदा का मान अन्य राजाओं को कराया। उसने हान पर यदुवंशी, तोमर, सिकरवार और सूर्यवंशी राजाओं ने एकत्र होकर एक सुसंगठित सेना बनाई। इस सेना और दिल्ली की तुर्क सेना के मध्य ग्यारह माह तक भीषण संग्राम चलता रहा। तुर्क सेना लाख से भी ऊपर थी। उसने सारा ग्वालियर घेर लिया था और चोरों चारों ओर से दुर्ग के लिए रसद पानी बंद करवा दिया गया था। राजपूती सेना दिन बे दिन घटती जा रही थी। उधर मेरठ, आगरा, दिल्ली, कानपुर से धन और जन दोनों आ रहे थे, किंतु फिर भी परियारों की स्थिति काफी जर्जर होती जा रही थी। अब युद्ध अवसान की ओर जा रहा था। अंत में 20 नवंबर बारह सौ तैंतीस ईस्वी को ग्वालियर महारानी तंवरी देवी ने क्षत्रियों को अंतिम समर में कूद पड़ने का संदेश भेज दिया। सभी क्षत्राणियों ने साज श्रृंगार किया, चंदन की विशाल चिता बनवाई गई और जय दुर्ग जय भवानी कहते हुए हजारों ललनाएं जौहर की धधकती ज्वाला में स्वाहा हो गई। इस प्रकार प्रतिहार रानियां चित्ता में जौहर हुई और कुछ रानियां जौहर ताल में विलीन हुई। स्वर्ग अवछेरा आई लेन, देव सिया भरी दखी नैन, धनिये धनिये तऊ उचेरे, सुर मुनि देखी सर्वे जय करे। छतरानियों का जौहर क्षत्रियों ने देखा और वे पीत बसने बांधकर तुर्की सैनिकों सैनिकों पर टूट पड़े। देखते ही देखते उन्होंने पांच हजार से ऊपर शत्रुओं को मौत के घाट उतार दिया। इस समर में पंद्रह सौ परिहार राजपूत पहुंचे थे।
इनमें से एक बजिंदा नहीं लौटा। पाँच हजार तीन सौ साठ परे अमी लोहे घटी जूझो सारंग देव रन संग एक हजार पाँच सौ संग। जौहर ताल के लिए भाट बताते हैं कि Pratihar राजपूत स्त्रियों ने किस प्रकार जौहर कर अपने प्राणों की आहुति दी। पहले हम जू जोहार पारी, तब तुझे जूझ कंद संहारी। इस घटना को लेकर एक शिलालेख में किया गया था, किंतु अब ये गुम हो गया। उरवाई घाटी को घेरने वाली दिवाली इल्तुतमिश के समय बनवाई थी दीवार। इस अंतिम युद्ध का सेनापति तेजस्वी परिहार कह रहा था तथा उसके पुत्र हरिवर्मा, अजय वर्मा, वीर वर्मा मारे गए। सारंग देव के बच्चे म्यू सहानिया भेज दिए गए। अन्य भाई जिगनी डुमराई चले गए। ग्वालियर में मल्य वर्मन का सौतेला भाई नरवर्मा बच रहा था। नव नरवर्मा Pratihar ने इल्तुतमिश के बेटे फिरोज रुकुनुद्दीन से समझौता कर लिया। इस समझौते के अनुसार नरवर्मा तथा उसके कुछ साथी राजपूत को दुर्ग में रहने का अधिकार मिल गया। किंतु दिल्ली में जब रजिया सुल्तान का शासनकाल आया तो उसने ग्वालियर पर डेरा डाला और समझौते को रद्द कर दिया। उसने नरवर्मा को दुर्ग से बाहर निकाल दिया एवं चहाड़देव को दुर्ग की देखभाल सौंप दिया। इस प्रकार कभी तुर्क को तो कभी परिहार इस दुर्ग पर अधिकार करते रहे। चहाड़देव भी परिहार था। उसने धीरे धीरे धन धन एकत्र कर दुर्ग पर अधिकार कर लिया। किंतु दिल्ली पर पुण्य तूफान आया तो उल उलूग खान बलबन की शक्ति बढ़ गई। दिल्ली की गद्दी छीनने के बाद पहला आक्रमण ग्वालियर पर करके चहाड़देव को बंदी बनाना चाहा, परंतु अजय दुर्ग के भीतर नहीं घुस सका और वापस लौट गया। सन बारह सौ अट्ठावन ईस्वी में बलबन बहुत शक्तिशाली हो गया था। उसने बड़ी सेना लेकर ग्वालियर पर आक्रमण कर दिया। उस समय चहाड़देव स्वर्गवासी हो चुका था। उसका नाती गणपति याजपल दुर्ग का अधिपति था। इसमें इतनी क्षमता नहीं थी कि कुछ हजार सैनिकों के बल पर वह दिल्ली की सेना का सामना कर सके। अस्तु मैं रात में ही परिवार सहित बिहार चला गया, जहां इनके वंशज ने परिहारपुर ग्राम बसाया और आज भी हजारों की संख्या में आबाद हैं। बाकी कुछ Pratihar दल जगरपुर विसड़ी हैं, मनियर, उत्तर सुरजीपुर, सुखपुरा, हरजपुरा आदि ग्रामों में आबाद हैं। चहाड़देव ने अपने राज्य का विस्तार चंदेरी तक कर लिया था। इस तरह सभी सत्ता में तो कभी सत्ताहीन होकर ग्वालियर पर परिहारों का आवास रहा है और लगभग 150 वर्षों तक संघर्षरत शासन किया और आज भी ग्वालियर अंचल में लगभग पच्चीस सौ से ऊपर गांव हैं। प्रतिहारों के जो आवश्यक हैं। ग्वालियर प्रतिहार वंश के शासक परमादेव प्रतिहार, रवि जयपाल प्रतिहार, जलहणसी प्रतिहार, वासुदेव प्रतिहार, रस संग्राम देव प्रतिहार, महिपाल देव प्रतिहार, जय सिंह प्रतिहार, कृपाल देव प्रतिहार, कर्ण देव प्रतिहार, सारंग देव प्रतिहार। तेरहवीं शताब्दी तक ग्वालियर से परिहार वंश का पतन हो गया और बच्चे कुचे परिहार अलग अलग जगह बस गए, जिन्हें सारंगदेव ग्वालियर को छोड़कर मऊ से आहनिया आ गए। उनके अन्य भाई राघव देव परिहार रामगढ़ जिगनी चले गए, रामदेव परिहार ओरिया गए एवं छोटे भाई गंगदेव परिहार डुमराई में जा बसे, जहां आज भी इनके वंशज लगभग तीस गांवों से ऊपर आबाद है। आप सभी जरूर शेयर करें। प्रतिहार पड़ियार क्षेत्रीय वंश। जय नागभट, जय मिहिर भोज प्रतिहार। ग्वालियर का प्रतिहार।
तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये वीडियो? अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। जय श्री राम।